दोस्तो इस वीडियो में ऐसे क्रिकेटर के बारे में बात करेंगे जो अपने केरियर में काफी अंसक्सेस्पूल रहे और पिछले कुछ सालों से और येंज द्वारा ट्रोल भी हुए बड़ 2024 के IPL में उन्होंने अपने आपको साबित कर दिया कि उन जैज़ा कोई प्लेयर नहीं है हाँ दोस्तो हम बात कर रहे हैं रियान पराग की अब ऐसे रूमर हैं कि वो T20 वर्ड़कप 2024 का भी हिस्सा होंगे तो इस वीडियो में बात करेंगे इनकी लाइफ स्टाइल एन बाइगोराफी के बारे में तो आप से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं इनका रियल नेम है रियान पराग ये प्रापेशन से कर्केटर हैं और लाउंडर इनका जनम 10 नवंबर 2001 को गोहाटी एसम इंडिया में हुआ 2024 के साब से आज इनकी एस 23 एर हो चुकी है अब इनकी एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं तो इन्हों ने अपनी स्कूल की पढ़ाई साउथ पॉंट इस्कूल गोहाटी से की एजुकेशन क्वालिफिकेशन में ये अवी 11 इस्टेटर की पढ़ाई कर रहे हैं अब इनकी क्यादे के बारे में देख लेते हैं दोस्तों उन्होंने बहुत कम उम्र में क्रिकेट खेलना सुरू कर दिया था और जब बहे 12 साल के थे तब बहे असंप अंडर सिस्टीन क्रिकेट टीम का हिस्सा थे साल 2017 में उन्होंने सलामी बल्लेवाज के रूब में कॉलकता में जारकंड के खिलाफ अपना T20 डेब्वी किया और 23 जुलाई 2017 में उन्हें अंडर 19 क्रिकेट टीम में चुना गया और उन्हें अपना फर्स्ट मैच इंगलेंड के खिलाफ यूट टेस्ट खेला और दोनों पारियों में अर्दिस तक बनाया और हम आपको बता दें 14 नमबर 2017 में उन्होंने बांगलादेश के खिलाफ अपना अंडर 19 यूट बंडे डेब्वी मैच खेला उसी समय उन्होंने साल 2017 रंजित ट्रॉफी में हैदरवाद के खिलाब अपना फर्स्ट किलास टेब्वी मैच खेला जिसमें उन्होंने दो बिकेड लिये दिसम्मर 2017 में उन्हें 2018 अंडर 19 किर्केट बल्ड कप के लिए चुना गया लेकिन दुर्भाग से वह भायल हो गई उंगली की चोट के कारण पराग ने टूनामेंट की शुरुआत में ही छोड़ दिया वह 2018 उन्हें बिजे हजारे ट्रॉफी में असम के लिए साथ मैच वमर्टले रन के साथ हाईयर रन स्कोरर थे हम आपको बताते हैं दिसम्बर 2018 में उन्हें 2019 आईपेल के लिए खिलाडी की नीलामी में राजिस्तान रोयल द्वारा इस प्राइस बीस लागर पर्ण खरीता गया 2019 आईपेल के तोरान वे आईपेल के इत्यास में अर्द सतक बनाने वाले सबसे कम उमर के क्रिकेटर बन गई उन्हें 2022 आईपेल आउक्षन के लिए मेगा लीग से पहले राजिस्तान रोयल द्वारा रिलीच किया गया और फरवरी 2022 में उन्हें 2022 आईपेल टूनामेंट के लिए नील आमी में राजिस्तान रोयल द्वारा फिर से खरीत लिया गया और ये आज भी राजिस्तान रोयल के लिए खेलते हैं तो हमको कॉमेंट एक बताना कि रियान पराग आपको कैसे लगते हैं अब मिलवाते हैं इनकी फैमरी से तो इनके फादर का नाम पारसदास है जो स्टेट लेफल किरिकेटर थे इनकी मदर का नाम मिठ्थू बारूद दास है अब इनकी होवी के वार्णमें देख लेते हैं तो इनको ट्रैवलिंग सुमिंग खाफी पसंद है अब इनके physical status देख लेते हैं तो इनके height लगवक 6 feet इनका eye color dark brown और hair color black है और ये nationalistic Indian है और religion से Hindu हैं अब इनके house के बारे में देख लेते हैं कि ये रहते काँ पर हैं तो ये अपनी family के साथ Guwahati SM India में रहते हैं अब इनकी income के बारे में देख लेते हैं तो इनको IPL में Rajasthan Royal ने 3.8 crore रपे में खरीदा था साथ ही ये brand इंबोस भी करते हैं जिससे लाक रुपे कमा लेते हैं अब इनकी net पर देख लेते हैं तो report के निसार इनकी total network लगवक 12 crore रपे है तो ये थी रियान पराग की lifestyle वीडियो I hope आपको बीडियो पसंदाई होगी अगर बीडियो पसंदाई होगी तो बीडियो को एक लाक जरूर करना Thanks for watching